हाय फ्रेंड, ठंडी आते ही अलग अलग सब्जियां आने भी लगती हैं। तो चलिए हम आज एक दूसरी ही सब्जी लेकर के आए हैं। ये है बोड़ो। इसको कुछ लोग चौली भी बोलते हैं, कुछ लोग बोड़ो। तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लेंगे एक कटोरी और उसमें हम कुछ मसाले डालेंगे खड़े। तो ये हमने खड़ी धनिया लिया है और थोड़ा सा इसमें हम लेंगे जीरा और इसमें ये थोड़ा सा जीरा और बढ़ा लिया हमने। इसमें डालेंगे थोड़ी से ये लौंग है, हमने तोड़ करके लिया इसमें। और इसका स्वाद आप एक बार बनाओगे ना तो बार बार बनाने का सोचोगे। ऐसी स्वाद तो शादियों में और ऐसे होटलों में मिलता है, तो हम आज उसी तरह की बता रहे हैं। तो इसमें काली मिर्च और दालचीनी ये सारी चीज़ें हमने डाल करके ले ली है। अब इसको हम क्या करेंगे, कूट लेंगे हल्का सा। हमको ज़्यादा इसका फाइन पाउडर नहीं बनाना है, इसको ऐसे ही कूट के ले लेना है। तो चलिए मैं इसको कूट के आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, तो मुझे इसमें बहुत अच्छे से सेट होता है कूटने के लिए, तो मैं इसमें ही कूटती हूँ। तो ये हो गया मेरा। अब हम मसाला थोड़े से पाउडर डाल लेते हैं। तो ये हल्दी पाउडर है और इसमें डालेंगे थोड़ा सा हम मिर्ची पाउडर है और इसमें गरम मसाला और इसमें ये धनिया है। थोड़ा सा मुझे मसाला कम दिख रहा है तो मैं थोड़ा सा गरम मसाला और इसमें बढ़ा के ले लूँगी। ये हो गया। अब चलिए इसको हम कर लेते हैं मिक्स अच्छी तरह से और इसका अच्छा सा हम एक घोल बनाकर रख देंगे ताकि ये हमारा मसाला अच्छे से फूक जाए। तो ये देखिए हमारा मसाला बनके रेडी हो चुका है। अब चलिए हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं इसको बनाने का तरीका। तो ये हमने दो बड़े साइज़ के कांदा लिया है, इसको हम कटिंग कर लेंगे। हमको इसको ज़्यादा बारीक नहीं कटिंग करना है, हमें इसको बड़ा बड़ा ही काट करके लेना है। तो ये देखिए ऐसे मैंने कटिंग करके लिया है। आप चार टुकड़े भी कर सकते हो और ऐसे भी काट के ले सकते हो। तो ये हमारा तो कांदा हो चुका कटिंग करके। अब ऐसे ही बड़ी साइज़ में हम टमाटर भी काट लेंगे और लहसुन भी हम खड़ा ही रखेंगे इसमें। तो ये देखिए टमाटर भी मैंने दो बड़े साइज़ के कटिंग किए हैं और बड़े बड़े ही, और ये हमने लहसुन लिए हैं, ये भी खड़ा ही लिए हूँ। इसमें हमें कुछ भी पीसना नहीं है। तो चलिए अब हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो ये मैंने कढ़ाई रख दिया है और तेल मेरा गर्म हो चुका है। तो इसमें मैं ये मसाले जो कूट करके लिया था मैंने उसको इसमें डाल दिया है। अब इसमें डालेंगे हम खड़ा लहसुन और तुरंत हम इसमें डालेंगे कांदा, जो हमने बड़े साइज़ के कटिंग करके लिए थे इसको। अब इसको हल्का सा हम भुनेंगे, हमें ज़्यादा नहीं भुनना है, बस इसको सॉफ्ट करना है थोड़ा सा। तो इसको ऐसे चला चला करके आप सॉफ्ट कर सकते हो। और इसकी ये देखिए मैं फोड़ फोड़ के कलियां निकाल रही हूँ ताकि ऐसे बहुत अच्छी सब्जी बनती है। अब इसमें हम डालेंगे अपना टमाटर जो हमने कट कर लिए थे बड़े साइज़ के, ये देखिए इसको भी हम डाल देंगे। अब इसको हम भूनेंगे। अब तक तो हमने इसको भूना नहीं था, अब इसको हम भूनेंगे। टमाटर और कांदे को दोनों को अच्छी तरह से भून के ले लेंगे। तो ये देखिए हमारा हल्का सा भून चुका है, कलर इसका बदल चुका है टमाटर और कांदे का, ये दोनों चीज़ें देखिए कलर चेंज हो गया। अब इसमें हम डालेंगे बटाटे। तो ये मैंने बटाटे दो से तीन कटिंग करके लिए हैं, इसको डाल देंगे और इसको भी मिक्स करेंगे ऐसे ही। ये देखिए अब इसमें हम डालेंगे अपनी बोड़ो जो चोउली है, इसमें हम ऐड कर देंगे। तो इसको भी हमने काट करके ले लिया है। अब इसको हम भूनेंगे। दोनों चीज़ों को हमें अच्छी तरह से अब भून लेना है, बटाटे को भी और चोउली को भी। तो चलिए इसको हम ऐसे ही थोड़ी देर ढकेंगे और ढक करके पकाएंगे। थोड़ी थोड़ी टाइम इसको चला चला करके हम पका लेंगे थोड़ा सा सॉफ्ट होने तक। तो चलिए अब हम भून लेते हैं। ये देखिए हमारा ये म-, सॉरी ये हमारी सब्जी भून चुकी है। अब ये जो हमने मसाला बनाया था घोल के, इसको इसमें हम ऐड कर देंगे। तो ये मैंने मसाला ऐड कर दिया। थोड़ा सा हम डालेंगे इसमें पानी, वही कटोरी में धुल के थोड़ा सा ही डालना है, ज़्यादा नहीं। और इसको भून लेना है मसाले को। तो चलिए इसको भी भूनते हैं। और इसमें हमने जो खड़े मसाले डाले हैं उसका तो स्वाद बहुत अच्छा ही आता है और उसकी खुशबू भी बहुत अच्छी आती है। शादियों में बनाते हैं लोग तो ऐसे ही बनाते हैं तो उसकी खुशबू अलग आती है। तो ये सेम वैसे ही खुशबू आएगी ऐसे बनाने में। और इसमें हम डाल लेंगे थोड़ा सा नमक स्वाद अनुसार अपने। तो ये मैंने नमक डाल दिया। अब इसको हम मिक्स कर लेंगे और दो मिनट के लिए इसको ढक करके हम मसाले को पका लेंगे ताकि अच्छे से हमारी सब्जी में मसाले घुल जाए। तो ये देखिए हमारा मसाला भून के हो चुका है, ये बहुत अच्छे से भुना चुका है। अब इसमें हम डालेंगे पानी। तो हमें जितना इसमें ग्रेवी चाहिए उतना ही।
तो ये देखिए, मुझसे ज़्यादा इसमें ग्रेवी नहीं लगाना है, तो इसके लिए इतना ही डालूँगी। और बटाटे वगैरह ये सब तो हमारे पक चुके हैं, इसको ज़्यादा पकाने की ज़रूरत है नहीं। तो अब हमारा सब पड़ चुका है, इसमें नमक वमक सब अब पका के ले लेंगे। तो ये देखिए हमारी सब्जी पक चुकी है, ये देखिए गाढ़ी सी हो गई है। अब हम गैस कर देंगे बंद। तो ये हो गया। अब इसमें हम थोड़ी सी पहले धनिया डाल देंगे। तो ये धनिया डाल के अब गैस बंद कर देंगे और ये बाद में भी थोड़ा-थोड़ा सूखा हो जाता है, तो इसके लिए हम इतना ही ग्रेवी इसमें रखेंगे और अब इसको उतार लेंगे। तो आपको कैसी लगी ये मेरी सब्जी, आप लोग ज़रूर एक बार ट्राई करना और पूरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलना।